आप सब का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर है तो कैसे हैं सब लोग आप सब अच्छे होंगे आज मैं बात करने वाला हूं अपनी डूमिनार की मेरी जो डूमिनार है वो चल चुकी है जो अपनी बाइक दो तीन दिन से ऐसी ही खड़ी हुई है इसकी काफी हाला ऐसी है इसके टायर में भी पिंचर है चलो रास्ते में लगाते हैं अब निकलते हैं घर से अपसे मिलते हैं रास्ते में बात करते हैं हम घर से निकल चुके हैं इसमें सबसे पहले पिंचर लगवाते हैं इसके यह तायर है उसमें पिंचर है तो यहां पर यह पिंचर की दुगान है पिंचर लगा दो पिंचर लगा दो की लेक की अपिंचर की अपिंचर की अपिंचर की लागा दो पिंचर की अपिंचर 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 की अपि ये दुख्येरी कील बेक तेरा बलाओ थे लाए इत्ती वडी कील खाल अधिया इस परण शेयर आपने थोड़े जान पिजान वाले तो उनके पास चेखते इंथानी तो कहने लगी कोई नहीं बाद में दे जाना तो कोई नहीं आते वक्त इनको देजेंगे काम है इधर वो काम भी करना है पिर चलो में फटावट वले हो काम अपना निम्टा लेता हूं फिर आप से बाते बरता हूं यह जो काड़ बन वालिया है और बाइक वोशिंग पर आ चुकी है डेड़ घंटे वेट करने के बाद बाइक अब बोश हो रही है बलकी लगती है काफी अभी ऐसा फील नहीं होता कि इस बाइक को चला गए कि कोई जैसे स्पोर्ट बाइक नहीं हो ऐसी लगता है कोई सूपर बाइक ही मैंने आउन की हो अब मिलते हैं आप सीधा सर्विस के लिए भी है जाई से तैसे दो घंटे का और वेट करने के बाद वोशिंग एंड होल सब कुछ होने के बाद अपनी नामीनार आज चुकी है अपनी असले ठीकाने पर अब होगी इसकी सर्विस इसकार अब इसमें इंजन ओल फील हो रहा है यह 1.2 ml अब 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 इसमें निकले गया तो इन्होंने जुबाड़ करके डाला है और यह 100 ml की पाच केन सीजियां है यह भी इसमें फील होगी यह फ्रेंट ब्रेक चेंज हो रहे हैं इसको पूरा निकालना पड़ता है अब इसमें से यह प्रेशर निकलेगा जब जा गई यह इसकी ब्रेक पैड निकलेगी फिर यह चेंज होंगी बात करते हैं अपनी डॉमिनार की सर्विस कोस्ट की कि टॉटल इसकी जो सर्विस कोस्ट थी वह कितनी थी इसमें जो टॉटल सर्विस कोस्ट है इसकी वह 2370 रुपे है oil filter जो इसमें डलाता वो 80 रूपे का डलाता और जो engine oil का amount आया है वो 1600 something आया है 1600 रूपे something और इसमें जो front और rear brake pad जो इसके डले हैं वो around 500 के रूपीज के around डले हैं वो तो ये जब डलते हैं जब हमारी भाई के 10,000 km चलती है तो जो हमारे brake pad है वो घिस जाते हैं तो 10,000 km पर change होते हैं वीडियो कर अच्छी लगे तो like करे share करे comment करे और channel को subscribe करे thank you so much